साधी के मंदब से खीचते हुए ठाने पर ले जाकर दुलहन की पिटाई का मामला शोमवार को दुलह दुलहन के बीच सुलचता दिखा सुमवार को जब दुलह अभिनए दुलहिन जूली का हाल चाल लेने हॉस्पिटल पहुँचा तो उसने पूछ लिया कि अब तो नहीं भागोगे इसके जबाब में अभिने ने कहा कि साथ जनम तक तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूगा साथ फेरो के वचन को भी निभाऊँगा दरसल सुमवार की सुबह अभिने अपनी सास और ससुराल पक्ष के लोगों के साथ सीनियर वकील संगीता शाही के पास पहुँचें उनके जरिये कोट में सबत पत्र दायर करने के बाद पूरे मामले पर कहा गया कि वे अपने माता पिता और छोटे भाई के साथ हैदराबाद में रहते हैं वहीं एक निजी कमपनी में काम भी करते हैं जूली से उनकी शादी की बात चल रही थी तारीख तै नहीं थी परिवार वाले नवंबर दिसंबर में शादी तै करने को राजी थे इसी बीच वे अपनी माव चोटे भाई के साथ छुटी में अपने गाउं में ठी पहुँचे इसी भी जूली के घर से उनके पिता की तव्यत काफी खराब होने की सूच ना मिली क्योंकि शादी तै थी इसलिए 25 माई को शुबह साड़े 10 बजे वे मा को बताए बगेर ससुर को देखने गायगाट पहुँच गए वहाँ लोगोंने ससुर का हवाला देते हुए शादी का प्रोपोजल रखा तो अभी मन्यू ने हालत देखकर सहमती दे दी और अब उन्होंने फैसला लिया है कि हर हाल में अपनी दुलहन को कानूनी लड़ाई में मदद दे कर जुडिस्यल कस्टडी से रिलीज कराएंगे उधर जुली समेत अने लोगों की पुलिस बिटाई मामले की कोट ने गंभीरता से लिया है जुली की मा की और से दायर परिवाद पर कोट ने पुलिस के खिलाफ लगे गंभीर आरोप को देखते हुए खुद जाच करने का फैसला लिया है बता दें की होस्पीटल में तीन दिनों से पुलिस हिरासत में दुलहन वाउस की बड़ी बेहन का इलाज चल रहा है दुलहन जुली की मा सुमित्रा देवी ने कोट में परिवाद दायर किया इसमें कहा गया है कि दो महिने पहले शादी तै हो गई थी नेक्स्ट नाइट न्यूजरों से ममता की रिपोर्ट